नमस्कार, आप देख रहे हैं Jantantra tv. मैं हूं आपके साथ ऋतु भंडारी और शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ बुलेटिन की, जहां visakhapatnam में भीषण आग लगी है। तो बड़ी खबर, बंदरगाह में आग लगने से दर्जनों नाव इस वक्त जल गई है। बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन के जरिए आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां दमकल की कई गाड़ियों ने आग पर फिलहाल काबू पाया है, लेकिन जो स्थिति है वो पूरी तरह से हताहत वाली सामने आ रही है। जहां आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश के visakhapatnam शहर में मौजूद फिशिंग हार्बर में एक बड़ा हादसा हुआ है और ये तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर किस तरह से आग की लपटें, धुएं का गुबार आसमान की तरफ उड़ता हुआ नजर आ रहा है, जिससे अंदाजा लगा, लगाया जा सकता है कि आगजनी की घटना कितनी गंभीर, कितनी भीषण रही होगी और आसपास के इलाकों में क्या कुछ हाल हुआ होगा। आपको बता दें कि यहां फिशिंग हार्बर पर भीषण आग लगी, जिसकी वजह से बंदरगाह पर खड़ी पच्चीस मैकेनाइज्ड फिशिंग बोट्स जलकर पूरी तरह से खाक हो चुकी है। आग लगने की शुरुआत रविवार देर रात हुई थी, जो सोमवार तड़के तक जारी रही और इस पूरी घटना का वीडियो अब सामने आया है, जो आपकी टीवी स्क्रीन के जरिए आप तक पहुंचा रहे हैं, जिसमें नाव को जलते हुए देखा जा सकता है। साथ ही आपको बताया कि बंदरगाह पर मौजूद स्थानीय मछुआरों ने आग लगने के बाद तुरंत स्थानीय पुलिस को फोन किया, उन्हें सूचना दी और घटना की जानकारी साझा की, जहां मछुआरों ने यह भी बताया कि आग लगने की शुरुआत एक नाव से हुई थी, जो देखते ही देखते अन्य नाव तक पहुंच गई और ये आग विकराल रूप धारण करती हुई नजर आई। आग इतनी तेजी से इसलिए फैल गई क्योंकि जिस नाव पर आग लगी उसके आसपास अन्य नाव ने लंगर डाला हुआ था। इसने आग को तेजी से फैलने में मदद की। ज्यादातर नाव लकड़ी से बनी हुई है या फिर उनमें प्लास्टिक था, जिससे आग और फैल गई। और ऐसे में आपको बता दें कि जो तस्वीरें लगातार सामने आ रही है उसको लेकर भी यहां पर कई तरह की वजह सामने आ रही है, जहां यह कहा जा रहा है कि घटना के पीछे एलपीजी सिलेंडर शामिल है जो फट गया, जिसकी वजह से ये बड़ा हादसा हुआ है। ये आगजनी की घटना सामने आई है। सूचना मिलते ही आपको बता दें पुलिस प्रशासन, स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची, आग बुझाने का प्रयास किया गया और इसके साथ ही स्थानीय पुलिस की मदद से फायर ब्रिगेड की टीम को मौके पर सूचना दी गई। जब वो यहां पहुंची तो कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया है। ऐसे में आग लगने की वजह क्या है वो भी आपको बता रहे हैं, जहां घटना के पीछे एलपीजी सिलेंडर शामिल है, जहां नाव पर रखे एलपीजी सिलेंडरों में जोरदार धमाका हुआ और सिलेंडरों के फटने की आवाज काफी दूर तक सुनाई दी गई, जहां सिलेंडरों के फटने के बाद आग लगने की शुरुआत हुई और देखते ही देखते पच्चीस नाव को खाक कर दिया। और उसके बाद जो स्थिति है वो पूरी तरह से बेहद विचलित कर देने वाली है, क्योंकि जो तस्वीर, जो नजारा इस वक्त सामने आ पा रहा है इस आगजनी घटना का, उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि आसपास के इलाकों में क्या हाल अभी भी हो रहा होगा। तो लगातार तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। visakhapatnam में भीषण आग लगी, जहां देखते ही देखते पच्चीस नाव भी जलकर खाक हो चुकी है। ऐसे में घटना के पीछे एलपीजी एलपीजी सिलेंडर शामिल बताया जा रहा है कि एलपीजी सिलेंडर में जोरदार धमाका हुआ, जिसके बाद एक नाव में आग लगी और जो बाकी नाव थी वो लकड़ी या फिर प्लास्टिक से आ, की बनी हुई थी और जिसकी वजह से ये आग ने विकराल रूप धारण कर लिया। और देखिए किस तरह से जो धुएं का गुबार है वो आसमान की तरफ उड़ता हुआ नजर आ रहा है। ये कल रात की आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, जब देर रात ये बड़ा आगजनी की घटना सामने आई। उसके बाद यहाँ पर सूचना मिलते ही जो आसपास के मछुआरे या रहवासी लोग थे उन्होंने स्थानीय पुलिस को इतला किया और स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची और फायर ब्रिगेड की टीम को भी मौके पर बुलाया गया। जब कड़ी मशक्कत के बाद देर रात तक आग, जो आग है उस पर फिलहाल अभी जो बड़ी अपडेट सामने आ रही है उसमें आग पर काबू पा लिया गया है। लेकिन किस तरह से हलचल की स्थिति, जो तमाम लोग हैं वहां पर अपनी मौजूदगी दर्ज कराते हुए और कोशिश यही की जा रही है कि किसी तरह से ये आग बुझ जाए, उस दौरान तमाम तरह के प्रयास किए गए और लोगों ने अपनी ही तरफ से यहाँ पर जितना हो सका पानी डालने की कोशिश की गई। लेकिन जिस तरह से जोरदार धमाका हुआ उसके बाद पूरी तरह से जो तस्वीरें हैं वो हर किसी को विचलित कर देने वाली हैं।